मैं आज हम बात करेंगे डिफन बिचियां की ठीक है कुछ नहीं विगड़ता इनका और ये और ज्यादा प्लाट्स बनाने में काम आ सकते हैं चलो अज देखते हैं कि किस तरह से हम इनके और ज्यादा प्लाट्स ना सकते हैं मैंने तो इस चैनल पर बहुत सारी चीजें दिख आपने बड़े ध्यान से कट करने में अभी कट करके दिखा हूँगा और हातों पर मुह में यह ना लगे मैंने पहले से यह लिया है नाइफ लिया है और इसको मैं काटोंगा पीसीज में यह पोधा बड़ा छोड़ लेना है इसके लिए थोड़ा से जादा लगब चार इंच का यहां से मैं छोड़ रहा हूं और इसको कट कर देते हैं यह एक अलग से प्लांट बन जाएगा तो आपको मैंने बताया भी था कि इस चैनल पर बहुत कुछ नया होने वाला यह मैंने काट दिया है इस तरह का कुछ तो फ्रेंस अब हमने क्या करने है इन को यूज करने हम कपड़ों के दिये लागे हैं और इस तरह के पीस लगबग तीन इंच के करीब का हिस्सा मैंने लिया है और ऐसे ही में इसके पीसिस कर लूँगा हर एक में कम से कम एक आई ऐसी होनी चाहिए तो और और कि बिल्कुल सिंपल तरीका है लगबग एक हफ़ते के अंदर अंदर नई जड़े निकल आएंगी और नया पौता त्यार हो जाएगा यह तीन तीन इंच के हमने फीस इस तरह से कर लिए हैं इन पर पहले से ही जड़े हैं यह हमें फाइदा देंगी और काट लेता हूँ मैं यहां से इस तरह से तीक है और इसको मैं जड़ा सकते हैं यह तीन चार पौधे यहां से निकल आएंगे अब हमने लेने हैं रेत सिर्फ रेत सैंड यानि और कितने भी बड़ी जगह हो यह मैंने बल्कुल छोटा सा पाट लिया एक बड़ी जगह भी हो सकती है यह पूरी इतनी बड़ी जगह भी हो सकती है तो अच्छी बात है इसको पूरा हम रेत से भर सकते हैं और इसके बाद हमने सिर्फ करना है इसको तो हमने अज़िट इस लगा देना किसी भी कमले में इस तरह से बस और कुछ नहीं करना ऐसे लगा के जितना ज्यादा गहरा य इंच के तरी तो यह हमने ऐसे लगा देना पॉस्पली पॉधे खरीदने की कोई जरूरत नहीं है तो यह अलग से ही एक पॉधा त्यार हो गया है और जो कि बचे हैं पीसिस उनका क्या करना है वो पीस हमने इस तरह से इस तरह से करके कि सिप बड़े घम्ला में भी लगा सकते हैं और चोटे में भी हमासकते हैं ठीक है तो यह इस तरह से भी लगाया सकता है मैं दिखा देता हो कि किस तरह से हमने यह बना से ज्यानג कि आए है तो फ्रेंस यह लगबघ पंदरा दिन इनको हो चुके हैं और मैंने इस सिंपल सी बालती में सिरफ रेत डाला है और इनको मैं भी दिखाता हूँ कि लगबग 15 दिन के यह सबसे उपर वाला हिस्सा है यह लगा दिया है यह लगबग 10 दिन पे ही यह चीज है यह इस तरह से यह इस तरह से जड़ें निकल आई हैं और यह पौदा हो गया त्यार तो अब चिंता की कोई बात नहीं है बिल्कुल भी इस तरह के प्लांट्स डिफन वेचिया जो है आप घर में ही कि बना सकते हैं एक से दस बीच जितना भी बड़ा पौदा होगा यह देखिए कि सब त्यार है तो और भी अगर किसी प्लांट के बारे में आप जानना चाहते हैं तो मैं बताऊंगा इसी चैनल पर और भी चीज़ें बहुत सी होगी टैवल भी होगा सब होगा लेकिन चैन को उप्तवाना पुडएगा